लाडनूरी लाडली मुख्य नियोजी का साद्वी श्री विश्टुत विभाजी नै दिक्षारी रजत जयंतीर आउसर पर आचारी तुलसीरी मानस पुत्री समन्ण श्रेणी करे घणी घणी वंदेना अविवंदेना समन्ण श्रेणी के इतिहास में एक गौरवशाली नाम समनी स्मित रज्या साद्वी समुदाय के ग्रंध का एक प्रभावशाली अध्यन वुख्य नियोजी का साद्वी विश्टुत विभाज़ अरपित है मुमुक्षू मन्जुशा वैराग्य के रंग से रंजित, धीर, फीर और गंबीर सरोश मोदी की साधना 1974 में प्रारंब हुई पार्मार्थिक्षिक्षन सस्था में मुमुक्षू सभिता की रूप हुई सहजता, सरलता, मिलन सारिता, दूर दर्शी, चिंतन, आदी गुणों से मुमुक्षू सभिता ने संस्था में अपनी एक पहचान बनाए आपका जीवन, प्रतिभा और पुर्शार्थ का अद्भूत संगम है इलक्षन दिक्षा के लिए शत प्रतेशत तयार समण श्रेणी मचुशा दिक्षन मेधा के कारण आपने जेम मिश्वा भारती संस्थां से न जान प्रत्य आदेदा बनाए टू और भूक्ष्य सार्व्द्षा गिव्यों आपक्षा यह स्था जान ऑज़ाए शत आदरhrad-ट्वूत निए कि भूक्षिशन निए जान जाबंड प्रत्य ने उनिस सो तेरानबे में चैन दर्शन में में की डिगरी गोल्ट मेडल के साथ हासिक ही निजबर शासन फिर अनुशासन का सुत्र आपकी जीवन में सपष्ट दिष्टी गोचर होता है इसलिए आत्म निष्ठा वा अनुशासन युत व्यवस्था के द्वारा समण शेणी में स आप प्रकार के फूल हम प्राय देखते हैं पहला प्रकार का वख फूल है जो दिखने में तो सुन्दर लगता है किन्तु उसमें सौरफ नहीं होती है दूसरी प्रकार का वख फूल है जिसमें सौरफ तो होती है किन्तु दिखने में बार सुन्दर प्रकित नहीं शालीनिता, सौम्यता, वशिष्टता हमेशा से ही आपके सहगामी में आस्था आत्म निष्ठा और आजार निष्ठा के कार्ण समझ श्रेणी में पाई विकास की अनेक आउसर साथ शिर्ण के अप्रचूना तर्टा रूडर आउसर अरण दा वर्नेका, शैनल यंद बल्चून, हेवान, इकलेश, घर्मनी, स्विजिन, छेंलें, छोंग Кों, नेपल, भूचान, जोर्स, अन्यम वर. गुरु कृपा बन्जुशा गुरु मेरी पूचा, गुरु गोविंद गुरु मेरा पार ब्रम्ह, गुरु भगवंत भाग्य विधाता गुरुदेव तुलसी के अनुग्रह से समणी से साध्वी शेणी में आरूहन वक्षन मेरे लिए कितना उल्लात मैथा, कितना आनंद का था मैं उसका शब्दों से वईनन नहीं कर सकती हूँ मुझे बाहो वश्कूरु का वज्रिश्य स्मृती में आ रहा है जब इसी सुधर्मा सभा में आचारिवर में मुझे समणी देख्षा प्रदान की थी लगतार भवत अधित शुब मुहुर्त में किया था और उस शुब मुहुर्त का ही परिणाम है कि आज धीरे धीरे प्रदती हो रही है आज के इस उसर पर मैं शमन श्रेणी के प्रती यही मंगल भामना करती हूँ कि आज़रेवर की मिशन को हम सब मिलकर के साखार करते रहेंगे और शमन श्रेणी का जो निर्मान आज़रेवर ने किया है वही निर्मान और अधिक्तिम रगती से होगा और हम अपनी लक्षित मंजिल को ताक्त करेंगे मुझे इस रेणी में बहुत लंबे समय तक रहने का अवसर मिला और मैंने अनुखो किया कि मुझे भौत अधिक समनी जी का सहयोग भी मिला धुलाई में मुझे सहयोग मिला रंगाई में मुझे सहयोग मिला और सिलाई का भी मुझे सहयोग मिला जो सहयोग समनी जी का मुझे उपलब्द हुआ उसके लिए आज के इस आउसर पर मैं सब के प्रती प्रितग्यता ज्यातित करना चाहूंगी और आज के इस मंगलिक परवपर मैं परमाराज्य आचारेवर से यही आशिरवाद चाहूंगी कि गुरुदेव आप मुझे एक ऐसी शक्ति दे जिससे कि मेरी ये साधुना की अग्रिंगूनी का ओधित्व प्रकाशित हो आचारेवर का मार्ग दर्शन इश्रेणी को निरंतर मिलता रहा और जिसका करण है कि हम धीरे धीरे गती से प्रगती के ओर बढ़ रहे हैं शद्धि युवाचेरिश्री की प्रतिभी मैं कृतग्यता ग्याफित करना चाहूंगी जिनोंने मेरे जीवन के निर्मान में बहुत अमुल्य खशन व्यतीत किये और माहश्रमनी साध्धित्रमुखा स्रीजी के बारे में मैं क्या कहूं कि एक नेता में जो बुण होने चाहिए बे मैंने माहश्रमनी साध्धित्रमुखा स्रीजी में देखें कोई समख सर लेकर के जाती और सहज रूप से एक ऐसा उत्तर मुझे मिल जाता जिससे हमारी सारे समश्याएं सुलट जाती आज के इस मंगल आउसर पर मंगल घ्रन में मेरे आचेरेवर से यही बरेत ना करूँगी हमारी चेथना को जलाएं इनले हमारा ख्यान जलाएं हमारा दर्शन जलाएं ऑमारे में जो आनंद की क्षङता है उस क्षङता को आप जात रिखने रख़वffe महाबीराच ऴेढ़ाती लेकर नागार याउञा देल이։ महाबीराच भराच व्हा अनियातीज़ के लिए आटे कितिकस्स प्राइ में नेगेट आटे करण देल है लेटें आटे कितिकस्स्स प्रेजी करेड प्रेरें आचारी महा प्रग्य का प्रग्य में आभावले और साधना में निर्देशन ने आपकी साधना को गंभीरता और गती प्रदान की गुरु द्वारा प्रदत्त ज्यान योग पिध्यान योग के अनमोल सुत्र आज भी आपके विक्तित्तों में बोलते हैं गुरु गोविंद गुरु मेरा पारव्रम्ह गुरु भगवंत गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद गुरु मेरा पारव्रम्ह गुरु भगवंत गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद गुरु मेरा पारव्रम्ह गुरु भगवंत गुरु मेरी पूजा गुरु गो गुरु मेरा पार ब्रम्ह, गुरु भगवन्त, गुरु मेरी पूजा, गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रम्ह, गुरु भगवन्त, गुरु मेरा पार ब्रम्ह, गुरु भगवन्त, गुरु मेरी पूजा, गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रम्ह, गुरु गुरु भगवन्त गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद गुरु मेरा पार ब्रम्त गुरु भगवन्त साद्वी प्रमुखा अनुग्रह मन्जुशा साद्वी प्रमुखा श्वीजी का सदत सानिध्य आपका परम सोभाग्य है जिससे आपको प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में शिक्षन वा प्रशिक्षन नेरंतर मिलता रहा है साद्वी प्रमुखा श्वीजी की साद्वी प्रमुखा श्वीजी आपका अनुग्रह मन्जुशा समता और विवहार कुशल्दा ने आपको प्रभावित किया है आपका जीवन सबसे पहले एक साधिका का जीवन रहा है और वास्तव में साधक वे होता है जो सम, श्रम और श्रम का जीवन गयतीत करता है जब साध्वी प्रमुखा स्रीजी के इस जीवन को देखती हूँ तो ऐसा लगता है कि ये कसोती साध्वी प्रमुखा स्रीजी के जीवन में इस पस्टत है घटित हो रही है समता का दृष्टी कोण आपका विक्सित हो गया है समता का विक्सित हो रही है ता इत्व मन्जुशा प्रथम कायूग आग की कुंडली की विशेस्ता है प्रथम पंक्तिने दिक्षित प्रथम समणी नियोजिका प्रथम विशे रही है और पहली नियोजिका पहली विशेस्ता में पहली और प्रथम पंक्तिने दिक्षित इन्होंने काम किया है करती रही है आज मैं पढ़ देता हूं आचारी तुल्सी के जनम जिन तथा समन्ष्रेणी के धवल जयन्थी के अउशर पर मैं आचारी महाप्रग साध्जी विश्चुत विभा को मुक्ष नियोजिका समन्ष्रेणी नियुक्ष करता हूँ समन्ष्रेणी के जवस्था संपादन में कार्य करती है करती रही है अब वे अधिक्रित रूप में अपने दाइत्व का समयक निर्वाह करती रहेगी आचारी महाप्रग अध्धा साध्जी आचारी महाप्रग्यजी के निर्देशन वा आपकी चिंदन शील योजनाओं के अनुरूप समन्ष्रेणी ने विकास की सफल उडान भरी गुरुदेव तुलसी के सपनों को साकार रूप दिया जैन विश्व भार्ती विश्व विध्याले में प्रशासन, अध्यन वा अध्यापन का कारिय, राष्ट्रियों वा अंतराष्ट्रिय स्तरपर आउजित कॉन्ट्रिंस वा सेमिनार में भाग लेना, विदेशों में निरंतर वा सूदूर यात्राएं, F.I.U. मायामी में अध्यापन का कारे, अमेरिकाव लंदन में जेन विश्व भारते के केंद्रों में रहकर धर्म प्रभावना का कारे, जेन व जेनेतर दर्शन का ज्यान आधी अनेक शेत्रों में समणी वर्ग की प्रदिभा को उजागर हुने का अफसर है। 55.2017 मैं आचारिय महास्रमन साद्वी विश्रुत विभाजी को साद्वी समुदाय की यवस्था के संदर्व में असाधारन साद्वी प्रमुखा, महास्रमनी साद्वी प्रमुखा कनक्प्रबाजी की अनंतर सहयोगी के रूप में मुख्यन योजिका के पद पर नियुक्त करत आचारिय मासमन बन्यारा जहार है तो मैंनों साध्री प्रमुखा जी का स्योग होता रहे आप भी बर्सों से वैसे तो सन्रगन हैं कारिया में हैं मैंने ओ थोड़ा गवस्थित रूप दे दिया इसका भई धान ने कर दूँश्ट कि व्याख ट्वार गवस्थित रूप दे घुट है विग तो मैंन जुशाज तो साधना आपकी प्रिय सखी है कायोसत प्रतिमा, मौन, जब वध्यान के विशेश प्रयोग आपने समन शेनी से ही प्रारम रखिये समन शेनी में रविवार को नमक परिहार, पांच वर्ष तक चीनी परिहार और एक महिने में चार उप्वास का अक्रम निरंतर बना रहा उप्वास बेले तेले आदी तपस्या का अक्रम आज भी जारी है श्रूत लेखन, संपादन वा अनुवाद के द्वारा आप अभिक्षन ज्ञानों प्योग में सनलगन है एक ओर जहां आगमों का संपादन वा अनुवाद का कारी किया वहीं आयावाओ अर्थात जैन दश्यन का आतनुवाद जैसा महागरंथ आपकी प्रखर मेधा का परिजायक है महाप्रग्य ने कहा भाग एक से अर्थालिस तथा आचारिय महाप्रग्य जी के अन्ने कई पुस्तकों के संपादन का सोभाग्य आपको मिला अंग्री जी भाषा में भी आपने अपनी कलम चलाई Happy and Harmonious Family, Understanding Joy and Sorrow, Who is a Jain Shravak आधी अनुवादित पुस्तके हैं तो आधुनिक शैली में Journey into Janism, Truth of Present, Introduction to Janism, Introduction to Theraband, Introduction to Preaksham Meditation, Basics of Janism, आधी पुस्तके संपादन के संपादन के वर्तमान में महाप्रग्य वांग्य में के महायग्य में आप सनलगने हैं चलाई हैं वैदुश्य आपके व्यक्तित्वे की विशिष्ट पहचान है सकारात्मक सोच और आत्मे विश्वास के कारण आपने प्रतेक समस्या का समाधान किया और यही आपके चित्त समाधी और सतत प्रसनता का राज है कृत्यग ताह मनुस्या समन्षेनी ने अपनी साधना के द्वारा, अपने सैयम के द्वारा, अपने त्याग के द्वारा जन्मानस में अपनी एक अच्छी तस्वीर बनाई है और आज समनी जी जहां कई पर भी पहुंचते हैं, उनका अच्छा कार्य होता है, उनकी अच्छी प्रस्तुती होती हैं, लोग बराबर ये अन्भो करते हैं कि समनी जी सर्वात्मना अपने गुरु के प्रति समर्पित समन्ष्वेणी अनंत अनंत कृतग्य है, साधना के लिए आपके द्वारा दिये गए श्वास और विकास के लिए दिये गए विश्वास के प्रति परम्पुजे अचारी स्थी तुल्थि और अचारी स्थी महाप्रज्य जी की कृपा से इनको साधना का मुका मिला, सिक्सा का मुका मिला और काम करने का मुका मिला और इनको हमने निकर्टा से देखा है, इनकी उपसम के साधना अच्छी चल रही है, उसम सारंखो सामन्नम, सामन्य का सार उपसम है, यह उत्तर उतर इस दिसा में विकास कर रही है और आगे करते रही, सज्धाय जोगे पयो हविज्जा, प्रारंभर से इस साध्ध्याय के प्रतिसाय तुची रही है और मैंने देखा है कि अखाये, साले थिन बजे का समय हो, चाए चार बजे का समय हो, जिस समय स्वाध्याय का अक्रम शुरू करते हैं, ता यह प्राये, ठीक समय पर पहुंद कि आते हैं और निरंतर स्वाध्ध्ध्राय कार्वption चलता है नहीं नहीं हम साजीयों के पारेन करते ख़िए जम घंव रचैंघ करते हैं जए कोई गंबीर घर उकर उकर्ण हो यह तो प्राचमिक उपस्थितां रहती है यहां हो झांटे मैं च्योंएचरकों को कर्ते डर्चा तब ही यह उनुपस्थित नहीं होते हैं और संस्क्रित या प्राकेट के बरे ग्रंथ पढ़ते हैं तब ही उपस्थित रहते हैं तो सद्ध्याई में इनकी अच्छी रूची है उस अध्याई के साथ तमंग चिमंग संजम जोग यंग्चा है तब और जब में भी इनका अधिक तपश्या मुख्य नियोजी का जीकी होती है प्रतिमास्त कितने उप्वास करती है और भी काफी तब के प्रियोग होती है जब भी करती रहती है संजम जोग के प्रति भी जागरूक है तो इनोंने साधना की है शिक्सा प्राप्त की है साहित्य का काम किया है अच्छ अचारी स्री महारस्रमन जी के मार्कदर्सन में उनके निर्डे सन में महाप्रज्य वांगमय की एक तरह से साधना ही है वो साधना आगे बढ़ रही है तो ऐसा मानना चाहिए एक शिख्षा और अनुभो दोनों का योग है शिक्षित व्यक्ति परिस्थिति के अनुशार स्वयम को बदलने का प्रयास करता है और अनुभवी व्यक्ति अपने आवश्यक्ता के अनुशार परिस्थिति को बदलने के ख्रमता रखता है तो इनोंनों भी अपने शिक्षा और अनुभों के आधार पर अपने जिवन में विकास किया है और भी निरंतरागे विकास करते रहें कि अपने जिवन में विकास कि अपने जिवन में विकास किया है कि अपने जिवन में में विकास मन्रोट अपने विकास कि अपने जिवन में विकास कि अपने प्रपॆ और अनुटू अपने है surfaces है झाल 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 झाल